नमस्कार, भाग्योदय कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस खास कार्यक्रम में हम आपको जानकारी देते हैं पंचांग की, बताते हैं दैनिक राशिफल। आज आइए देखते हैं क्या कह रहा है आज का पंचांग। आज युगाद पाँच हजार एक सौ बाईस, विक्रम संवत दो हजार सतहत्तर, शक संवत उन्नीस सौ बयालीस है। फाल्गुन कृष्ण पक्ष दशमी संध्या पाँच बजकर सोलह मिनट पर, तत्पश्चात एकादशी तिथि तदनुसार आठ मार्च दो हजार इक्कीस सोमवार है। पूर्वाषाढ़ नक्षत्र रात रात्रि दस बजकर चार मिनट से, तत्पश्चात उत्तराषाढ़ नक्षत्र है। आज जो राहु काल आएगा वह है प्रातः आठ बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर इकतालीस मिनट तक। भद्रा है छह बजकर सुबह छह बजकर दस मिनट से संध्या पाँच बजकर सोलह मिनट तक। सूर्य कुंभ राशि में है, चंद्रमा धनु राशि में रात्रि तीन बजकर पचपन मिनट तक, तदुपरांत मकर राशि में संचार करेंगे। आज जो सूर्योदय हुआ है वह है छह बजकर दस मिनट पर और सूर्यास्त होगा पाँच बजकर पचास मिनट पर। आज का हम दिशाशूल आपको बता देते हैं। जी हाँ, आज सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा शास्त्रों द्वारा वर्जित है, परंतु अत्यावश्यक होने पर दर्पण देखकर अथवा गायत्री मंत्र का मानसिक जाप करते हुए यात्रा करने से वर्जना समाप्त हो जाती है। अभिजीत मुहूर्त का समय है दिन के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से बारह बजकर बत्तीस मिनट तक। ध्यान दोस्तों, अमृतकाल का समय है दिन के तीन बजकर छप्पन मिनट से संध्या पाँच बजकर इकतीस मिनट तक। या दोस्तों, तो ये था आज का पंचांग। अब आइए देखते हैं क्या कह रहा है आज का दैनिक राशिफल। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि हम ये खास कार्यक्रम में आपके लिए लाते हैं दैनिक राशिफल और पंचांग के बारे में। तो आइए देखिए क्या कह रहा है आज का पंचांग। आज दिन सोमवार है और तारीख है आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस। सबसे पहले जानते हैं मेष जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपको किसी जरूरी कार्य के पूरा होने से तनाव आपको हो सकता है। बुजुर्गों की सेहत बिगड़ सकती है। अनावश्यक खर्च भी हो सकता है। छात्रों को कामयाबी मिलेगी। जमीन जायदाद संबंधी विवाद सुलझने की उम्मीद है। शत्रु सक्रिय रहेंगे। वैवाहिक जीवन सुखद रहने वाला है। किसी की बात से दुख हो सकता है। बोलचाल के दौरान सावधानी बरतें। कीमती सामानों की पर्याप्त सुरक्षा करें। कर्ज की रकम आपको वापसी मिलेगी। अब जानते हैं वृश्चिक जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज बातचीत करते वक्त आपको सावधानी रखना है। रुकी हुई रकम आपको वापसी मिलेगी। दफ्तर में किसी से अनबन भी आपको हो सकती है। आज किसी के दिक्कत के चलते तनाव भी हो सकता है। परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। थकान या कमजोरी भी महसूस होगी। वाहन सावधानी चलाएं, चोट लग सकती है। जीवन साथी के साथ आज आप घूमने जाएंगे। मित्रों से आपकी मुलाकात भी होगी।
अब जानते हैं मिथुन जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपको ऑफिस में मिली बड़ी जिम्मेदारी का पूरा आप कर पाएंगे। धन लाभ के योग मौके मिलेंगे। आज भाग को आ, भाग का आपको पूरा साथ मिलने वाला है। आज आज सकारात्मक रहें। सेहत में उतार चढ़ाव हो सकता है। आज के दिन बेहद खुशनुमा रहेगा। आपकी किसी समस्या का हल निकलेगा। रुकी हुई रकम वसूली कर पाएंगे। धार्मिक यात्रा पर आप जा सकते हैं। नए प्रोजेक्ट पर काम करेंगे। अब जानते हैं कर्क जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपको विद्यार्थियों को कामयाबी मिलेगी। अविवाहितों के लिए रिश्ते की बात चल सकती है। वैवाहिक जीवन में मधुरता आपको रहेगी। अनजान लोगों से बातचीत करते समय सावधान रहें। आपके विरोधी शांत रहेंगे। स्वास्थ्य की स्थिति ठीक रहेगी। आज आपके ज़्यादा साथ कुछ नया हो सकता है। किसी मित्र से मुलाकात भी होगी। आज आप किसी सामाजिक आयोजन में शामिल होंगे। दिन आपका अच्छा रहने वाला है। और जानते हैं सिंह जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। दिन है सोमवार और तारीख है आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस। आज आपको पूजा पाठ में मन लगेगा। धार्मिक स्थल की यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। अदालती मामले सुलझने की भी उम्मीद है। आय में वृद्धि होगी। आज प्रसन्नता रहेगी। तनाव से दूर रहेंगे। धन लाभ आपको मिलने वाला है। आज आपका दिन सामान्य रूप से बीतेगा। लेन देन में जल्दबाजी आपको नहीं करना है। परिवार के सदस्यों की चिंता रहेगी। शारीरिक पीड़ा से परेशान रहेंगे। कर्ज की रकम वापस मिलेगी। दिन आपका अच्छा चलने वाला है। ज्यादा खर्च ना करें। अवयंती कन्या जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपको व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए प्लान आप बना सकते हैं। आपकी कार्यशैली में सुधार होगा। रुके हुए कार्य आम आपके पूरे होंगे। यात्रा पर आप जाएंगे। मान सम्मान बढ़ने वाला है। युवा आज काफी प्रसन्न रहेंगे। वैवाहिक जीवन आपका सुखी रहने वाला है। आज आपको बेहद सावधान रहना होगा। किसी वित्तीय योजना में आप निवेश कर सकते हैं। किसी रिश्तेदारी के साथ पूर्व के मतभेद भी आपके हो सकते हैं। खान पान का आप ख्याल रखें। अब जानते हैं तुला जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपको खुशखबरी मिलेगी। स्वास्थ्य की स्थिति आपकी अच्छी रहने वाली है। किसी की बातों को लेकर आप परेशान हो सकते हैं। व्यवसाय आपका अच्छा चलने वाला है। यात्रा कर सकते हैं। युवा वर्ग को लाभ भी होगा। रुकी हुई रकम आपको मिलेगी। कुटिल प्रवृत्ति के लोगों से आपको सतर्क रहना है। धन लाभ होने की पूरी संभावना है। किसी अनजान की बातों में न आए। सोच समझकर जरूरी फैसला लें। प्रभु की आराधना में मन लगेगा। अब जानते हैं वृश्चिक जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज संतान पक्ष से अच्छी खबर आपको मिलेगी। आज आप सकारात्मक रूप से बेहद मजबूत रहेंगे।
प्रभु की आराधना से शांति आपको मिलने वाली है। यात्रा पर जाएंगे। दूसरों के कामों में दखल न दें। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। मित्रों से मुलाकात होगी। किसी सार्वजनिक काम में आपको हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। आज जोखिम से जुड़े कार्य न करें। नौकरी पेशा लोगों की तरक्की हो सकती है। अब जानते हैं धनु जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपके विरोधी सक्रिय हो सकते हैं, सतर्क आपको रहना है। समाज में आपके व्यवहार की सराहना होगी। व्यवसाय के सिलसिले में यात्रा पर आप जा सकते हैं। किसी काम को आप न टालें। खान पान का विशेष ध्यान रखें। सेहत में सुधार होगा। आपका ज़्यादा आप ज़्यादातर कामों में आपको संभाव सफलता मिलने की संभावना है। आर्थिक उन्नति के प्रयास सफल रहेंगे। जोखिम न लें। नौकरी में नई जिम्मेदारी मिलेगी। तनाव आपका कम होगा। अब जानते हैं मकर जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आप दो आप जोखिम लेने से बचें। आज कारोबार को लेकर आशाजनक स्थिति बन सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा है। यात्रा को टालने का प्रयास करें। आज का दिन समान रहेगा। नया खर्च सामने आने से आपका बजट प्रभावित हो सकता है। किसी अनजान व्यक्ति से विवाद की स्थिति बनेगी। स्वास्थ्य की स्थिति सामान्य रहेगी। अब जानते हैं कुंभ जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज आपकी आमदनी बढ़ेगी। युवाओं को करियर के लिए नए स्रोत की जानकारी मिलेगी। किस्मत का साथ मिलेगा। आज आप बेहद खुश रहेंगे। बुजुर्गों का आशीर्वाद लें। आपकी बड़ी दिक्कतें दूर होगी। सेहत पर बुरा असर होगा। अविवाहितों को रिश्ते की सूचना मिल सकती है। जीवन साथी के साथ मिलेगा। आपको आपके सभी लंबित कार्य पूरे हो जाएंगे। आप आज जानते हैं मीन जातक वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन। आज का दिन भागदौड़ में आपका बीतने वाला है। मित्रों के सहयोग से आपके काम आसानी से हो जाएंगे। स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना है। आज किस्मत का पूरा साथ आपको मिला है मिलने वाला है। आपकी कारोबारी यात्रा बेहद सफल रहेगी। आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं। दिक्कतें दूर होने की संभावना है। छात्रों को ज़्यादा मेहनत करनी होगी। किसी की सलाह की सलाह लेने से बचना है आपको। दाम्पत्य जीवन आपका सुखी रहने वाला है। जहाँ दोस्तों, तो ये था दैनिक राशिफल। आपने इस खास कार्यक्रम में जाना पंचांग के बारे में और दैनिक राशिफल के बारे में। और भी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, शुभ दिन।